हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे Adani energy solution की, और सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप डेली वीडियो देखा जरूर करें। कल का वीडियो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो आप है क्लियरली मैंने बोला था कि ब्रेकआउट हो सकता है, और इस वीडियो की टाइमिंग आप देख सकते हैं। वो जो सुप्रीम कोर्ट की अपडेट आई थी वो तो रात को आई थी, ये जो है शाम का वीडियो है, चाहे तो इसकी आप टाइमिंग देख सकते हैं और उस वीडियो के अंदर देखें कि क्या बोला था। ब्रेकआउट आने की संभावना लग रही थी क्योंकि वो 200 दिनों के मूविंग एवरेज के पास जो है क्लोजिंग दी थी उसने। तो पहले तो यहाँ पर हम इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कल के दिन क्या हो सकता है, क्या ये इसने जो आज का हाई बनाया है, जो प्रीवियस हाई भी उसी लेवल के आसपास था, वहाँ पर उसको क्या ये इसको ब्रेक कर पाता है या नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा जो है ये अब स्ट्रेंथ के अंदर मतलब कि एक थकान सी यहाँ पर लग रही है, ऐसा लग रहा है। ये जो अभी कैंडल बनी है एकदम से देखे तो स्पिनिंग टॉप जैसी बड़ी सी कैंडल बनी है यहाँ पर, ऐसा लग रहा है। तो खुद यहाँ और ये कैंडल जो है एक मुझे ऐसा लग रहा है कि कंफ्यूज कैंडल बनी है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें तो अभी जो है बुल्स और बेस दोनों ही जो है कंफ्यूज है कहीं ना कहीं, ऐसा इसके अंदर जो है मुझे लग रहा है कि शेयर का भाव ऊपर जा सकता है या फिर नीचे, लेकिन कुछ सपोर्ट और रजिस्टेंस है उसके ऊपर हम नज़र रख सकते हैं। तो आ, मतलब कि ये जो है मुझे सबसे पहले तो जो है बारह सौ रुपये से लेकर बारह सौ बीस का जो जोन है वहाँ पर ये जो है इसको एक रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है। कल के दिन तेज़ी आने की संभावना तो हो सकती है, लेकिन इस लेवल के आसपास एक मतलब कि इसको छोटा सा रजिस्टेंस का सामना करना पड़ सकता है। और आज फिलहाल देखें तो ग्यारह परसेंट के आसपास की तेज़ी देखने को मिली है। यहाँ पर जो है बोलिंजर बैंड को भी हम देखेंगे, एम को भी देखेंगे, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा पहले तो। तो सबसे पहले देखिए आज के कारोबार की बात, तो डिलीवरी जो है मैसिव वॉल्यूम आज जो है जिसके अंदर डिलीवरी वॉल्यूम रहा पैंतीस लाख के आसपास की डिलीवरी उठी, और इंट्राडे भी काफ़ी हुआ है। यहाँ पर आप देखें सिर्फ ट्वेंटी सिक्स परसेंट के आसपास की डिलीवरी उठी है, क्योंकि टोटल जो वॉल्यूम था वो तो तेरह लाख के आसपास का, एक करोड़ और चौंतीस लाख के आसपास का वॉल्यूम था। और अब यहाँ पर देखिए पंद्रह मिनट का चार्ट, तो यहाँ पर जो है एक आपको जो है दिखाई देगा सिचुएशन आज के दिन क्या हुआ कि एक तो सवेरे जो है ऊपर खुला, और कई बार हमने बात की कि जो सपोर्ट और रजिस्टेंस है उसके ऊपर आप नज़र रख सकते हैं। सबसे पहली बात है, आज जैसे ही जो वो दो सौ दिनों का मूविंग एवरेज को तोड़कर भले ये गैप अप ओपनिंग हुई, लेकिन अभी हम फिर से डेली चार्ट के ऊपर देखेंगे साढ़े ग्यारह सौ रुपये के ऊपर खुलकर साढ़े बारह सौ तक गया, मतलब कि सौ रुपये की तेज़ी आई। जैसे ही मतलब कि अगर ये मतलब कि ऐसी इस तरीके से होता है कि ये रजिस्टेंस को तोड़ता है तो फिर फर्दर तेजी आने की संभावना जो है रह सकती है। जैसे ये दो सौ दिनों के मूविंग एवरेज को तोड़ा, ऊपर गैप अप ओपनिंग हुई और जो है सौ रुपये ऊपर भागा, उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आई। और यहाँ पर जो है आज के दिन हुआ गया, जैसे कि यहाँ पर देखें खुला, यहाँ पर फिर सीधा जो भागा ऊपर गया, साढ़े बारह सौ के आसपास का हाई बनाया, फिर थोड़ा सा नीचे आया जब सुप्रीम कोर्ट की अपडेट आई थी, और यहाँ पर थोड़ा सा इसने कंसोलिडेशन किया, वॉल्यूम भी यहाँ पर कम था और उसके बाद वापस से तेज़ी के साथ ये बंद रहा यहाँ पर। लेकिन थोड़ी सी जो है ऐसा लग रहा है कि थकान सी यहाँ पर जो है महसूस हो रही है, ऐसा लग रहा है, क्योंकि ये हालांकि ठीक ठाक क्लोजिंग यहाँ पर हुई। दोपहर में भी हमने बात की थी अगर इस लेवल के आसपास क्लोजिंग देता है तो अच्छा रह सकता है, लेकिन अगर यहाँ पर जो है वॉल्यूम के अंदर थोड़ी सी मुझे कमी दिख रही है।
यहाँ पर जितना वॉल्यूम था यहाँ पर आप देख सकते हैं, उससे मतलब कि यहाँ तक का अगर वॉल्यूम होता, इतना बार बनता तो जो है ज़्यादा बेहतर रह सकता था। तेज़ी आई नो डाउट कि 1180 के आसपास ही इसने क्लोजिंग दी है, लेकिन अगर वॉल्यूम के अंदर थोड़ी सी और बढ़ोतरी होती तो ज़्यादा बेहतर रह सकता था कहीं ना कहीं। तो कल के दिन बारह बारह सौ से बारह सौ बीस का जो जोन है वहाँ पर इसको एक रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है, वहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है, थोड़ा सा नीचे भी आ सकता है उस लेवल से अगर बात करें तो। सपोर्ट और रजिस्टेंस क्या हो सकते हैं वो भी हम देखेंगे साथ साथ। अब ये वीकली चार्ट है, यहाँ पर एक बड़ा सा कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न भी बन रहा है, ऐसा लग रहा है। परफेक्ट शेप में नहीं है लेकिन वो भी हम अभी आगे देखेंगे, तो वो भी आप जरूर देखिएगा। सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों अगर आप नए हैं इस चैनल के ऊपर। इसके ऊपर हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। ये जो है एक हैंडल जैसा है, अभी जब हम जूम करके चार्ट को देखेंगे तब हम आपको पता चलेगा। अभी जो है यहाँ पर जैसे कि देखें ये फाइव और नाइन वीक का मूविंग एवरेज है, वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। फाइव वीक का मूविंग एवरेज काफ़ी नज़दीक है, वहाँ पर इसको एक तो अच्छा सपोर्ट मिल सकता है। अब जो है थोड़ा सा इसको और यहाँ पर लंबा करते एक बड़ी मूविंग एवरेज लगाते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखें फिफ्टी और वीक की मूविंग एवरेज और दो सौ वीक की मूविंग एवरेज। तो ये फिफ्टी वीक का मूविंग एवरेज ये भी एक जो है काफ़ी हफ्तों से अगर देखें तो रजिस्ट्रेशन बना हुआ था, लेकिन ये वीकली चार्ट है। जैसे कि मैंने हमने पिछली बार भी बात की थी, अगर फ्राइडे तक, शुक्रवार तक इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो अच्छा रह सकता है। अब कल या परसों ये देखना बनता है कि ये ग्यारह सौ छत्तीस से ऊपर क्लोजिंग देता देता है या नहीं, और उसके आसपास नहीं बल्कि थोड़ा सा बीस पच्चीस रुपये और मतलब कि ऊपर, मतलब कि इसी लेवल के आसपास ग्यारह सौ सत्तर, ग्यारह सौ अस्सी के आसपास अगर क्लोजिंग देते तो अच्छा रह सकता है, क्योंकि फिर जो है ये ऐसा मानकर चल सकते हैं कि इस मूविंग एवरेज को ये इसने एटलीस्ट पार तो किया। उसके बाद देखें तो ये दो सौ वीक का मूविंग एवरेज जो कि तेरह सौ के आसपास है, तो ये सभी जो है एक रजिस्टेंस, इसका रजिस्टेंस का काम कर सकता है। और ज़रा यहाँ पर देखिए, अब ये जूम करके किया हुआ चार्ट है, काफ़ी लंबा चार्ट है, वीकली चार्ट ही है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको जो है एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है। हालांकि ये थोड़ा सा परफेक्ट शेप में नहीं है क्योंकि ये हैंडल जो है थोड़ा सा और ऊपर है। ये यहाँ पर जो पहले हाई बनाया था, जो अब इस लेवल के ऊपर है, उसी लेवल के आसपास इसने हाई बनाया था। क्लोजिंग हालांकि उसी लेवल के आसपास दी है, लेकिन ये जो ऊपरी लेवल है वहाँ पर मतलब कि ये थोड़ा सा ऊपर है, साढ़े बारह सौ के आसपास का है। तो अगर ब्रेकआउट आता है तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो साढ़े बारह सौ का लेवल है अगर इसको पार करता है तब इसके अंदर जो है एक बड़ा ब्रेकआउट आ सकता है। फिर जो है चार सौ, साढ़े चार सौ रुपये की और तेज़ी आ सकती है इसके अंदर, ऐसा मुझे लग रहा है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसका जो लो है यहाँ पर बनाया था, यहाँ पर टिक किया हुआ है जो कि सवा सात सौ रुपये के आसपास है। तो इन दोनों के बीच का जो गैप है, आज ये जो आज का जो हाई है, यहाँ पर जो इसने हाई बनाया था और यहाँ पर जो इसने अभी ये इसने क्लोजिंग दी है, उन दोनों का बीच का जो गैप है तकरीबन चार सौ रुपये के आसपास का है, चार सौ, साढ़े चार सौ। तो अगर ये साढ़े बारह सौ को क्रॉस करता है तो उतनी तेज़ी आने की संभावना रह सकती है, लेकिन उसमें टाइम लग सकता है, उससे पहले कुछ प्रॉफिट बुकिंग या फिर कंसोलिडेशन हो सकता है, मतलब कि वॉलेटिलिटी रह सकती है। क्योंकि कोई भी शेयर अगर देखे, ज़्यादातर अगर देखे तो एक वन वे रैली इसके अंदर नहीं आती, बीच बीच में इस तरीके से प्रॉफिट बुकिंग आती रहती है कहीं ना कहीं, ऐसा मुझे लग रहा है। तो इसको जो है आप मतलब कि एक नोट करके रख सकते हैं कि कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि एक कप एंड हैंडल जैसा पैटर्न यहाँ पर बन रहा है, ऐसा लग रहा है। और आगे देखिए मंथली चार्ट के ऊपर, ये 1250 का जोन है, वहाँ पर ये रेजिस्टेंस फेस क्यों कर रहा है? तो पिछले महीने भी इसी लेवल के आसपास इसने रेजिस्टेंस फेस किया, अभी भी इसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस आज भी फेस किया, क्योंकि यहाँ पर जो है 50 मंथ का मूविंग एवरेज है, 50 मंथ का मूविंग एवरेज इसी लेवल के आसपास है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑरेंज कलर की जो लाइन है। और वीकली चार्ट के ऊपर जो है साथ साथ एक चीज़ और है कि यहाँ पर इसने एक गैप सा छोड़ा है कि अगर ब्रेकआउट देता है तो जैसे कि हमने बात की तेज़ी आने की संभावना रह सकती है, लेकिन बीच बीच में कहीं इसको रजिस्टेंस का सामना भी करना पड़ सकता है। इसलिए जो है हम इसके ऊपर डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर एनालिसिस करते हैं। शेयर मार्केट के अंदर देखिए कुछ शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं, लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, लेकिन कई लोग जो है वो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग भी मतलब कि शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर एक चौदह सौ रुपये के आसपास का जोन है, वहाँ पर इसने गैप फिल मतलब कि गैप छोड़ा हुआ है। तो अगर बारह साढ़े बारह सौ को क्रॉस करता है तो उसके बाद ये तेरह सौ का जोन, क्योंकि यहाँ पर भी एक सौ एक रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है, दो सौ वीक का मूविंग एवरेज है। उसके बाद यहाँ पर चौदह सौ रुपये के आसपास वहाँ पर भी इसको एक रजिस्टेंस जो है फेस करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर इसने एक गैप सा छोड़ा है। और अब आगे हम देखें डेली चार्ट के ऊपर, तो जैसे कि हमने चर्चा की डेली चार्ट के ऊपर, ज़रा देखिए ये 200 दिनों का मूविंग एवरेज काफ़ी दिनों से यहाँ से लेकर यहाँ तक इसके ऊपर निकलने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जा नहीं पा रहा था। जैसे ही इसके ऊपर गया आज के दिन, भले ही ओपनिंग यहाँ पर इतनी ऊपर हुई, लेकिन उसके बाद भी जो, जो है ये सौ रुपये फिर भागा इंट्राडे के अंदर ही। उसके बाद जो है थोड़ा सा करेक्शन आया और इसी लेवल जो पहले रजिस्टेंट था अब जो है वो सपोर्ट बन गया है, उसी लेवल के आसपास आज इसने सपोर्ट लिया है। तो इसका जो अब मजबूत सपोर्ट जो है वो यही लेवल यहाँ पर दिख रहा है, और उससे भी पहले कुछ छोटे छोटे सपोर्ट है, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। बोलिंजर बैंड को यहाँ पर देख सकते हैं, कल के दिन क्यों बारह सौ से साढ़े बारह सौ बीस रुपये का जो जोन है एक रजिस्टेंस एरिया दिख रहा है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इसकी जो ऊपरी लाइन है बोलिंजर बैंड की, अब ये थोड़ी सी ऊपर की तरफ कर्व ले रही है। कल के दिन ये बारह सौ से बारह सौ बीस के आसपास जा सकती है, तो वहाँ पर इसको एक रजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है, ऐसा लग रहा है। क्योंकि आज का दिन की ज़रा इसकी क्लोजिंग देखिए, यही इसी जो इसकी जो ऊपरी लाइन है वहीं पर इसने क्लोजिंग दी है, और ये इंडिकेटर भी काफ़ी यूजफुल रह सकता है, जो कि इसके बारे में भी हमने काफ़ी बार चर्चा की। और एक और एक ज़रा देखिए इसकी जो मिडिल लाइन है उसके आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया है, वहाँ यहाँ पर 200 दिनों का मूविंग एवरेज भी है, और बोलिंजर बैंक की ये जो मिडिल लाइन है उसका मिडिल लाइन भी वहीं पर इसी लेवल के आसपास है, एक हज़ार और पचहत्तर के आसपास। और ये जो है हर दिन थोड़ा सा इसके अंदर भी चेंजेस आते रहते हैं। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे एम ए सी डी, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा जूम कर कर देखिए, ये देखिए ज़रा, मतलब कि एक बुलिश क्रॉस ओवर होते होते रह गया। अगर ये 1220 के आसपास अगर क्लोजिंग दे देता तो जो है एक बुलिश क्रॉस ओवर इसके अंदर हो सकता था। हाँ, अगर कल के दिन अगर ये 1220 के आसपास क्लोजिंग देता है तो जो है इसके अंदर वापस एक बुलिश क्रॉस ओवर भी हो सकता है। तो कल का दिन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रह सकता है अगर यहाँ पर देखें तो। बारह सौ, बारह सौ बीस के आसपास ये टिकता है या नहीं वो देखना बनता है, ऊपर जाता है वहाँ पर से प्रॉफिट बुकिंग आती है या नहीं ये देखना बनता है। यहाँ पर अगर आर एस आई की बात करें तो 70 के आसपास पहुँच चुका है, थोड़ी सी स्ट्रेंथ बढ़ी है। यहाँ पर जो है थोड़ी सी स्ट्रेंथ मतलब कि एक स्टडी लेवल मतलब कि यहाँ पर बनी हुई थी, एक न्यूट्रल कंडीशन में बना हुआ था, अभी ये 70 के आसपास पहुँची है।
और ये 21 दिन का मूविंग एवरेज ये भी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट इसके लिए बन सकता है। इसके बारे में भी हमने चर्चा की थी पिछली बार, यहीं पर इसने जो है एक सपोर्ट लिया था, तो ये भी एक अच्छा खासा सपोर्ट बन सकता है। तब ये नीचे था, अब ये थोड़ा सा ऊपर आ चुका है। तो अब इसके शॉर्ट टर्म के सपोर्ट और रजिस्टेंस देखें, उससे भी पहले जो है ये फिबोनाची का रिट्रेसमेंट भी देख लेते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक की ये जो तेज़ी आई थी उसका जो 78% के आसपास का रिट्रेसमेंट 1130 के आसपास है, वहाँ पर इसको सपोर्ट मिल सकता है, उसको पार किया है। ये जो है 100% का रिट्रेसमेंट इसको देख बोल सकते हैं, मतलब कि एक थोड़ा सा राउंड फिगर नंबर है, थोड़ा सा नंबर के अंदर जो है चेंजेस हो सकते हैं। यहाँ पर एक लो से लेकर 720 के आसपास का लो बनाकर 1250 के आसपास ये गया था, तो ये जो तेज़ी आई थी उसका रिट्रेसमेंट है यहाँ पर, इसको आप देखें तो। अब अगर 1250 को क्रॉस करता है तो जैसे कि यहाँ पर जो है 1.618 यहाँ पर अगर देखें ये जो रिट्रेसमेंट यहाँ पर दिख रहा है आपको, ये जो है 1550 तक जाने की संभावना हो सकती है। लेकिन बीच बीच में हमने जैसे कि देखा कुछ रजिस्टेंस का भी सामना इसको करना पड़ सकता है, जैसे कि हमने प्रीवियसली देखा तो। तो अब इसके शॉर्ट टर्म के सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं, समरी वापस से कर लेते हैं। एक से दो दिन की बात करें तो पहले सपोर्ट की बात करें तो एक तो ये लेवल है जो कि पिछली बार नीचे आया, उसके बाद यहाँ तक आया था, एक बाउंस बैक आया था जो कि 1130 के आसपास का जोन है। तो पहला सपोर्ट यहाँ पर दिख रहा है 1130 के आसपास का, उसके बाद देखें तो 1100 का जोन और उसके नीचे देखें तो 1070 का जोन। एक से दो दिन की बात करें तो ये तीनों ही जो है सपोर्ट दिख रहे हैं और अब ये 1070 के आसपास का प्राइस है, एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अभी बन गया है ऐसा लग रहा है, क्योंकि वहाँ पर 200 दिनों का मूविंग एवरेज है। और अब अगर रजिस्टेंस की बात करें तो जैसे कि हमने चर्चा की, एक तो ये 1200 से लेकर 1220 का जोन, क्योंकि वहाँ पर बोलिंजर बैंड की अपर लाइन कल के दिन वहाँ पर इस लेवल के आसपास हो सकती है। उसके ऊपर देखें तो डेफिनेटली ये 1250 का जोन है जो कि आज का भी हाई है और प्रीवियसली रिसेंटली भी यहाँ पर इसने हाई बनाया था इस लेवल के आसपास। अगर इन दोनों ही लेवल को तोड़ता है तो जो है ये 1300 से लेकर 1400 रुपये तक जाने की इसकी संभावना हो सकती है। और ये दोनों ही लेवल भी हमने देखे 1300 रुपये के आसपास जो है 200 वीक का मूविंग एवरेज है आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है, और ये 1400 के आसपास इसने एक गैप सा छोड़ा है पिछले दिनों के अंदर वीकली चार्ट के ऊपर जब हमने देखा। तो इन सभी सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर नजर रख सकते हैं। और कल वापस से लाइव मार्केट के ऊपर इसके ऊपर चर्चा होगी, तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, डेली देखा भी जरूर करें। और आज के वीडियो में इतना ही। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.